एक दिन शिल्पा अपने लिए घास के कपड़े बना रही थी। वो जंगल से नई नई घास चुनकर लाया करती थी और अपने लिए घास का ही ड्रेस बनाया करती थी। एक दिन शिल्पा की सास उससे कहती है, अरे बहू, कब तक तुम ये घास वाले कपड़े पहनती रहोगी? गली मोहल्ले के लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं। मैं आज ही तुम्हारे लिए बाजार से ढंग के कपड़े लेकर आती हूँ। कम से कम तुम्हारे पास बाहर जाने के लिए अच्छे कपड़े तो होने चाहिए। नहीं माँ जी, इस घास वाले ड्रेस से हमारी सकाफत झलकती है। ये तो हमारी पुरानी रवायात हैं जो सदियों से चली आ रही हैं। माँ जी, मुझे नौकरी करने के लिए कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। मैं घर बैठे भी पैसे कमा सकती हूँ। बहू, तुम घर बैठे कैसे पैसे कमा लोगी? तुम तो ज्यादा पढ़ी लिखी भी नहीं हो। तुम्हें बाहर जाकर किसी के घर झाड़ू पोंछा करना होगा। उसी वक्त शिल्पा का शोहर शेखर वहां आता है और अपनी माँ से कहता है, अरे माँ, आपको पता है शिल्पा बहुत अच्छे कपड़े सीना जानती है। ये लड़कों और लड़कियों दोनों के कपड़े सी सकती है। माँ, मेरे लिए भी शिल्पा ने कपड़े सिलाई किए थे जब मेरा जंगल में एक्सीडेंट हुआ था। शेखर एक प्राइवेट कंपनी में मुलाजिम था। एक मर्तबा वो गर्मियों की छुट्टियों में अपने दोस्तों के साथ कुछ दिनों के लिए जंगल की सैर को गया था। वहां उसका एक्सीडेंट हुआ और वो एक पहाड़ी से गिरकर एक पुरानी सी बस्ती में आ गिरा था और अपने दोस्तों से बिछड़ गया था। उसी वक्त शिल्पा के बाबूजी की नजर शेखर पर पड़ी और वो उसे उठाकर अपने घर ले आए। तब शिल्पा ने शेखर की बहुत खिदमत की और मुख्तलिफ जड़ी बूटियों से उसका इलाज करती है, जिससे वो बहुत जल्दी सेहतयाब हो जाता है। इस हादसे में शेखर के कपड़े भी बुरी तरह फट गए थे। तभी शिल्पा ने उसके लिए अपनी सिलाई मशीन पर नए कपड़े सिलाई किए थे। शिल्पा देखने में बहुत हसीन थी, इसीलिए वो शेखर को अच्छी लगने लगी थी। वो शिल्पा को प्रपोज कर देता है और फिर दोनों की शादी हो जाती है। शादी के बाद शेखर और शिल्पा दोनों शहर आ जाते हैं। शादी के कुछ दिनों बाद शेखर की नौकरी छूट जाती है और उनके घर के हालात दिन ब दिन खराब होने लगते हैं। ऐसे में शिल्पा और उसकी सास मिलकर जैसे तैसे घर का खर्च चलाने लगते हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता उनकी जमा पूंजी भी खत्म हो रही थी। शिल्पा की सास को इस बात की फिक्र सता रही थी कि अब घर का खर्च कैसे चलेगा। तभी एक दिन शिल्पा अपनी सास से कहती है, माँ जी, मेरे घर पर सिलाई मशीन पड़ी है, मैं बाबूजी से बात करके वो सिलाई मशीन यहाँ मंगवा लेती हूँ, क्योंकि आपकी सिलाई मशीन तो खराब पड़ी है ना। ए बहू, मशीन तो मंगवा लोगी मगर कपड़े कहाँ से लाओगी? माँ जी, मैंने कुछ पैसे बचा कर रखे हैं, इन पैसों से हम कपड़े खरीद कर ले आएंगे। ठीक है बहू, तुम जल्द ही ये काम शुरू कर दो। शिल्पा फोन करके अपने बाबूजी से मशीन शहर मंगवा लेती है और शेखर को पैसे देकर कुछ सस्ते सस्ते कपड़े मंगवा लेती है। कपड़े देखकर शिल्पा की सास कहती है, ए बहू, ये तो बहुत सस्ते कपड़े हैं। माँ जी, बस एक बार इन कपड़ों को सिल जाने दीजिए, फिर ये आपको कीमती लगने लगेंगे। शिल्पा उन सस्ते कपड़ों से लड़कियों के लिए खूबसूरत खूबसूरत ड्रेस तैयार करती है। कपड़े देखकर शिल्पा की सास कहती है, अरे बहू, ये कपड़े तो वाकई बहुत महंगे लग रहे हैं, एक ड्रेस की कीमत हजार रुपए से कम नहीं लग रही। ए शिल्पा, तुम्हारे हाथ में तो जादू है, जादू। माँ जी, अब मैं इन कपड़ों को बाजार में ले जाकर बेच आऊंगी। हाँ हाँ, बेच आना, मगर बाजार जाने से पहले अपने लिए तो कुछ कपड़े सिलाई कर लो। माँ जी, मुझे अपने लिए कपड़े सीने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तो अपने इसी घास वाले ड्रेस में बाजार जाऊंगी। अरे ये तुम कैसी बातें कर रही हो, अब यही दिन देखना रह गया था कि मेरी बहू घास वाले कपड़े पहनकर बाजार जाएगी, लोग क्या कहेंगे? अरे माँ, घास वाले कपड़े पहनकर बाजार जाने में क्या खराबी है, शिल्पा ठीक ही तो कह रही है। अगर ये घास का ड्रेस पहनकर बाजार जाएगी तो लोग इसकी तरफ ज्यादा तवज्जो देंगे और इसके पास कपड़े खरीदने आएंगे, तभी तो इसके सिले हुए कपड़े ज्यादा बिकेंगे। हाँ, शायद तू ठीक कह रहा है बेटा। इसके बाद शिल्पा अपने घास वाले कपड़े पहनकर बाजार जाती है और सड़क के किनारे बैठकर अपने सिले हुए कपड़े बेचने लगती है। आओ आओ कपड़े ले जाओ, पचास परसेंट डिस्काउंट लगी है, दो हजार वाले कपड़े हजार रुपए में ले जाओ। शिल्पा की आवाज सुनकर आने जाने वाले राहगीर उसे देखने लगते हैं। शहर में रहने वाले लोगों ने किसी को भी कभी घास वाले कपड़ों में नहीं देखा था। शिल्पा को देखने के लिए उसके पास लोगों की भीड़ इकट्ठी हो जाती है और लोगों की नजर जब उसके सिले हुए कपड़ों पर पड़ती है तो उससे कपड़े खरीदने लगते हैं। तभी एक औरत शिल्पा से कहती है, अरे बहन, ये कपड़े क्या आपने सिए हैं? जी मेम साहब। अरे वाह, ये तो बहुत खूबसूरत ड्रेस है, मेरी बेटी पर ये खूब जचेगा। ऐसा करो तुम ये पैक कर दो। शिल्पा वो ड्रेस पैक करके उस औरत को दे देती है और वो औरत उसे हजार रुपए दे देती है। फिर एक लड़की उसके पास आती है और कहती है, अरे ओ घास वाली, मुझे ये ड्रेस पसंद है, इसे पैक कर दो। ये लीजिए मैडम आपकी ड्रेस। ऐसे ही एक एक करके शिल्पा के सारे कपड़े बिक जाते हैं। उसके बिजनेस का पहला दिन बहुत अच्छा रहा।
और वो खुशी खुशी पैसे लेकर घर आ जाती है। शिल्पा को देखकर उसकी सास कहती है, ए शिल्पा, तुम खाली हाथ आ रही हो, तुम्हारे सारे ड्रेस कहाँ हैं? अरे माँ जी, वो सारे ड्रेस तो बिक गए। क्या सारे ड्रेस बिक गए? जी हाँ, और ये लीजिए आज की कमाई, पूरे पंद्रह हजार रुपए हैं। अब मैं कल और नई ड्रेस बनाऊंगी और फिर इन्हें बेचने जाऊंगी। दूसरे दिन शिल्पा लड़कों के लिए शर्ट और पैंट तैयार करती है और अगले रोज उन्हें बेचने जाती है। दूसरे दिन भी शिल्पा अपने घास वाले ड्रेस में थी और उस दिन भी लोग उसे देखने के लिए इकट्ठे हो जाते हैं। तभी एक लड़का उसके पास आता है। अरे वाह, तुम पैंट और शर्ट भी सीती हो? हाँ भाई साहब, मैं छोटे बच्चों के कपड़े भी सीती हूँ। अच्छा ठीक है, तुम ये पैंट और शर्ट पैक कर दो, मैं ये अपने पिताजी को दिखाऊंगा। मेरे पिताजी की कपड़ों की फैक्ट्री है, अगर उन्हें तुम्हारा काम पसंद आ गया तो तुम्हें उनकी फैक्ट्री में काम भी मिल जाएगा। ठीक है, ये लीजिए आपके कपड़े। ये लीजिए पूरे हजार रुपए और ये मेरा कार्ड भी रख लीजिए, कल सुबह मेरे नंबर पर कॉल कर लेना। उस दिन शिल्पा के सारे कपड़े फौरन बिक जाते हैं। वो पैसे लेकर घर आ जाती है और घर आकर शेखर और अपनी सास को पूरी बात बताती है। शिल्पा की बात सुनकर उसकी सास कहती है, अरे वाह बहू, तुम्हें तो अब शहर के लोग भी पहचानने लगे हैं और तुम्हें अब फैक्ट्री में भी काम मिल जाएगा। हाँ माँ जी, ये सब आपकी दुआओं से हुआ है। ए बेटी, अब तो तुम अपने लिए कुछ कपड़े सी लो। माँ जी, लोग मुझे घास वाले कपड़ों से ही पहचानते हैं और इसीलिए मेरे पास आते हैं और मेरे सिले हुए कपड़े खरीद कर ले जाते हैं। और फिर इस घास वाले ड्रेस में क्या बुराई है? ठीक है बहू, जैसा ठीक लगे। दूसरे दिन शिल्पा उस दिए हुए नंबर पर फोन करती है और वो लड़का कहता है, हाँ बहन जी, मेरे पिताजी को आपके सिले हुए कपड़े बहुत पसंद आए हैं। आप मेरे पिताजी से मिलने के लिए उनके ऑफिस चली जाएं, मैं आपसे वहीं मिलूंगा। शिल्पा उस लड़के के पिता से मिलने के लिए ऑफिस चली जाती है। उसने वही घास वाले कपड़े पहने हुए होते हैं। ऑफिस के सारे लोग बस शिल्पा को ही देखे जा रहे थे। तभी वो लड़का शिल्पा के पास आता है और उससे कहता है, हाय, मेरा नाम राकेश है और ये मेरे पिताजी का ऑफिस है। चलो मैं तुम्हें उनसे मिलवाता हूँ। राकेश शिल्पा को अपने पिताजी से मिलवाता है। वो उसे अपनी फैक्ट्री में ड्रेस डिजाइनर का काम दे देते हैं। शिल्पा अब एक ड्रेस डिजाइनर बन चुकी थी। वो हर रोज ऑफिस आती और पूरी मेहनत से काम करती। शिल्पा अपने घास वाले ड्रेस में ही ऑफिस आया करती थी। एक दिन राकेश के पिता ने शिल्पा से कहा,
शिल्पा, तुम्हारा ये घास वाला ड्रेस लोगों को बहुत पसंद आता है। तुम ऐसा करो कि मसनूई घास से इसी तरह का एक ड्रेस तैयार कर दो, शायद वो लोगों को पसंद आए।
अरे ये ख्याल मुझे पहले क्यों नहीं आया?
आपका आइडिया बहुत अच्छा है, मैं आज ही से इस ड्रेस पर काम करती हूँ। शिल्पा मसनूई घास की मदद से एक लहंगा तैयार करती है। उसका तैयार किया हुआ लहंगा जब मार्केट में आता है तो लोग उस पर टूट पड़ते हैं। ये लहंगा मुझे चाहिए। नहीं नहीं, ये मुझे चाहिए। अरे ये तो मेरी बेटी पर बहुत सूट करेगा। मगर ये लहंगा किसी एक को ही मिल सकता है, क्योंकि ये इस तरह का एक ही पीस है। बाजार में शिल्पा के बनाए हुए लहंगे की मांग खूब बढ़ने लगी थी और उसे हजारों ऑर्डर्स मिलने लगे थे, जिसकी वजह से कंपनी को लाखों का फायदा हुआ और उसकी तनख्वाह भी बढ़ गई। उसके लहंगों की मांग दूसरे शहरों में भी बढ़ गई थी। कुछ अरसे के बाद शिल्पा और उसके पति शेखर ने अपनी अलग फैक्ट्री कायम कर ली और उनका बिजनेस दिन दूनी रात चुगनी तरक्की करने लगा। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो बहुत ही दिलचस्प है जी। उसका नाम है गंजी बहू के सर पर मेहंदी का डिजाइन। कहानी को आखिर तक जरूर देखिएगा। सीतानगर में रहने वाला एक खानदान बड़ी उलझन का शिकार था, क्योंकि घर के इकलौते बेटे अनिल की शादी रूपा नामी एक मॉडर्न लड़की से हो गई थी। अनिल और रूपा एक दूसरे को पसंद करते थे, इसलिए उन्होंने लव मैरिज कर ली थी। क्योंकि रूपा शहर की एक मॉडर्न लड़की थी, इसलिए अनिल की माँ उर्मिला कुछ परेशान थी। माँ की परेशानी को देखकर एक दिन अनिल अपनी माँ से कहता है, माँ, माना कि रूपा एक मॉडर्न लड़की है, मगर वो दिल की बहुत अच्छी है, आप मेरा यकीन कीजिए। इस पर अनिल की माँ उसे कहती है, अरे मैं कब कुछ कह रही हूँ, अब अगर तुम दोनों ने रस्म और रिवाज के मुताबिक शादी कर ली है तो वो अब इस घराने की बहू है, इसलिए अब उसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहती। हाँ ये ठीक है, मैं इस घर में एक घरेलू मजाज की बहू लाना चाहती थी, मगर ये तो पूरी की पूरी मॉडर्न लड़की है। क्या कभी तुमने उसके कपड़ों पर गौर किया है? छोटे छोटे स्कर्ट और टी शर्ट पहने घूमती रहती है। अगर ये एक घरेलू मजाज की लड़की होती तो कभी साड़ी और सर पर पल्लू के बगैर नजर ना आती। तभी अनिल के पिता प्रकाश वहां आ जाते हैं और कहते हैं,
अनिल की माँ, माना कि रूपा एक मॉडर्न लड़की है, मगर उससे बात करके मुझे अंदाजा हुआ है कि वो बहुत अच्छी और नेक बच्ची है। और अभी थोड़ी ही देर पहले उसने सबके लिए इतना मजेदार हलवा बनाया था, मगर तुमने खाया ही नहीं। तुम्हें बहुत मजा आता और बहू को भी अच्छा लगता।
अनिल की माँ ये सब बातें सुनकर फिर सोच में पड़ जाती है। उसी वक्त रूपा अपनी सास के पास आती है। माँ जी, ये लीजिए, गर्मा गर्म हलवा लाई हूँ आपके लिए। और माला दीदी कहाँ है? कहीं नजर नहीं आ रही।
अनिल बता रहे थे कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए वो हमारी शादी में भी नहीं आई थी। बहू, वो कहीं आती जाती नहीं है, बस अपने कमरे में ही पड़ी रहती है। पता नहीं इस बेचारी पर कौन सा दुखों का पहाड़ टूटा कि बस अपने कमरे की ही होकर रह गई है। खैर, अब तो तुम इस घर की बहू हो, इसलिए तुम्हें इन सब बातों का पता होना चाहिए। इसलिए जाओ, उसे ये हलवा उसके कमरे में ही दे आओ, उससे मिलकर तुम्हें उसके दुखों का अंदाजा भी हो जाएगा। अपनी सास की ये बातें रूपा को कुछ समझ में नहीं आई। खैर, वो हलवा लेकर माला के कमरे में जाती है, मगर वहां पहुंचकर वो हैरान रह जाती है और दरवाजे पर ही रुक जाती है। अरे रूपा, क्या हुआ, वहां क्यों रुक गई? आओ अंदर आओ। माला ने जब इतने मोहब्बत से कहा, इतना सुनकर रूपा अंदर चली जाती है और हलवा मेज पर रख देती है और कहती है, अरे दीदी, आपके सगे भाई की शादी थी, मगर आप इसमें शामिल नहीं हुई। मुझे मालूम है कि आपकी तबीयत ठीक थी, फिर ऐसा क्या हुआ कि आप शादी में नहीं आई? अरे रूपा, क्या बताऊं, मैं किस मुंह से जाती। तुम्हें पता है मैं कभी किसी की शादी या पार्टी में नहीं जाती, और इसकी असल वजह है मेरा ये गंजापन। तुम्हें पता है कि मैं एक ऐसी बीमारी में मुब्तला हो गई थी जिससे मेरे सर के सारे बाल झड़ गए और मैं गंजी हो गई। फिर मेरे सर पर कभी बाल नहीं आए और इसी वजह से आज तक मेरी शादी नहीं हो सकी। सब कहते हैं कि हमें गंजी बहू बातें करना, और अगर हम लोगों की बातों में आकर जीना छोड़ देंगे तो हमारी जिंदगी का तो कोई मकसद ही नहीं रहेगा। और किसने कहा कि आप खूबसूरत नहीं हो? मैं तो कहती हूँ आप बहुत हसीन हैं और एक दिन ये बात सब जान जाएंगे। रूपा की बातें सुनकर माला की आंखों में आंसू आ जाते हैं, लेकिन उसे कुछ हिम्मत मिलती है। उस दिन के बाद से रूपा माला दीदी का बहुत ख्याल रखने लगती है और रूपा का साथ मिल जाने से माला सबके साथ बहुत खुश रहने लगती है। ऐसे ही एक दिन रूपा माला से कहती है, दीदी, हमारे यहाँ मेहंदी का एक बहुत बड़ा मुकाबला होने वाला है, तो क्यों ना आप इस मुकाबले में हिस्सा लें, इससे आपको बहुत हौसला मिलेगा। नहीं रूपा, मैं इस मुकाबले में हिस्सा नहीं ले सकती, मेरे सर पर बाल नहीं और सब लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे। कोई आपका मजाक नहीं उड़ाएगा दीदी, क्योंकि आप मेहंदी का डिजाइन अपने हाथों पर नहीं बल्कि अपने गंजे सर पर बनाएंगी और ये देखकर लोग आपका मजाक नहीं उड़ाएंगे बल्कि हैरान रह जाएंगे। ये तुम क्या कह रही हो रूपा, मेहंदी का डिजाइन और सर पर, इससे तो लोग मेरा और मजाक उड़ाएंगे।
अरे दीदी, कोई आपका मजाक नहीं उड़ाएगा, बस आप मुझ पर भरोसा रखें। दिन गुजरते गए, फिर मुकाबले का दिन आ गया। रूपा ने माला का नाम मुकाबले में पहले ही लिखवा दिया था। मेहंदी वाले दिन रूपा ने भी अपना हुलिया पूरी तरह बदल लिया था और ये देखकर उसकी सास कहती है, अरे बहू, ये क्या तुमने अपने बाल काट लिए? अब तुम भी माला की तरह गंजी हो गई। आपने बिल्कुल ठीक कहा है माँ जी, ये सब मैंने माला दीदी के लिए किया है। मैं नहीं चाहती कि आज के दिन वो अपने आप को अकेला महसूस करे, इसलिए उनका साथ देने के लिए मैं भी उनकी तरह गंजी हो गई। और आज हम दोनों नंद भाभी मिलकर अपने गंजे सर पर मेहंदी का डिजाइन बनाएंगे। क्यों दीदी, मैंने ठीक कहा ना? रूपा मेरी प्यारी भाभी, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। सच में तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है, तुम बहुत अच्छी हो। और इस तरह रूपा ने अपनी नंद माला की इज्जत अफजाई के लिए जो काम किया था, ये देखकर मुकाबले में आए सभी लोगों ने उनके लिए जोरदार तालियां बजाईं। उन्होंने अपने सर पर मेहंदी का बहुत ही खूबसूरत डिजाइन बनाया था, जिसकी वजह से वो लोग मेहंदी का ये मुकाबला जीत जाते हैं और उन्हें ट्रॉफी से नवाजा जाता है। उसी मुकाबले में आए एक बहुत बड़े फैशन डिजाइनर रूपा और माला के पास आते हैं। आज मेहंदी का ये अनोखा डिजाइन बनाकर आप दोनों ने फैशन की दुनिया में एक नई मिसाल कायम की है, इसलिए मैं आप दोनों नंद भाभी की तस्वीर अपने मैगजीन के फ्रंट पेज पर लगाना चाहता हूँ। तो क्या आप दोनों हमारी कंपनी की नई मॉडल बनने के लिए तैयार हैं? जी जी बिल्कुल, हम तैयार हैं। और दीदी, अब पर लगाकर अपने ख्वाबों को छूने और उन्हें पूरा करने का वक्त आ गया है, इसलिए अब आप तैयार हो जाइए आसमान की बुलंदियों को छूने के लिए। और बहुत शुक्रिया सर कि आपने हमें इस लायक समझा। और इस तरह अपनी नंद माला की खातिर रूपा ने अपने बालों की कुर्बानी दी, जो हर किसी के बस की बात नहीं। अपने इस एक फैसले की वजह से उसने अपनी नंद के दिल में जो हौसला पैदा किया और उसमें उम्मीद की किरण जगाई थी, वो यकीनन काबिले तारीफ थी। और उसके बाद से माला के लिए कई अच्छे अच्छे रिश्ते आते हैं और कुछ दिन बाद उसकी शादी हो जाती है। शादी के बाद भी माला अपना काम जारी दी, जो हर किसी के बस की बात नहीं। अपने इस एक फैसले की वजह से उसने अपनी नंद के दिल में जो हौसला पैदा किया और उसमें उम्मीद की किरण जगाई थी, वो यकीनन काबिले तारीफ थी। और उसके बाद से माला के लिए कई अच्छे अच्छे रिश्ते आते हैं और कुछ दिन बाद उसकी शादी हो जाती है।
शादी के बाद भी माला अपना काम जारी रखती है और एक दिन वो एक बहुत बड़ी मॉडल बन जाती है। उसकी जिंदगी खुशियों से भर जाती है और इस सब की वजह माला की माँ अपनी बहू रूपा को करार देती है। शुरू शुरू में रूपा की सास ने रूपा के बारे में उसके कपड़ों और हुलिये की वजह से राय कायम की थी, मगर वो सब गलत था, क्योंकि इंसान अपने कपड़ों से नहीं बल्कि अपने किरदार और अखलाक से पहचाना जाता है।
Thanks for watching. Like, share, and subscribe the channel.